So hello everyone, welcome to my channel basicmaths. So इससे पहले के वीडियो में मैंने बताया था कि आप सिंपल interest होता क्या है और उसे कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं। सो, और आज के वीडियो में बताने वाला हूँ compound interest, और इन दोनों के बीच का डिफरेंस भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि सिंपल interest और compound interest में जो मेन जो डिफरेंस होता है वो होता क्या है और वो दोनों कैसे अलग-अलग होते हैं। और इससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर सकते हैं। सो हम बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं कि compound interest होता क्या है। तो देखिए, मैंने पहले आपको सिंपल interest में बताया था कि अगर मैंने सौ रुपये है मेरे पास और अगर इसको मैं कहीं पर बैंक में डालता हूँ और वो मुझे कहते हैं कि एक साल के बाद आप हंड्रेड रुपये ले सकते हैं, उस पर फोर परसेंट interest रेट होगा, होगा आपका। सो आपको एक साल के बाद आप कितने रुपए लेंगे वो मैंने बताया था कि उसका फॉर्मूला होता है P R N divide by hundred. एक साल के लिए हमने लिया हुआ है, एक साल के बाद हम रुपए लेने वाले हैं। सो क्या होगा इसका hundred into four into one divide by hundred, तो बचा फोर, interest आया। सो टोटल अमाउंट क्या हो गया हमारा hundred plus four which is one hundred four. अगर आपको ये नहीं पता है तो मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना रखा है, आप चाहे तो देख सकते हैं। सो ये तो होगा सिंपल interest. अब हमें compound interest फाइंड आउट करना है तब हम क्या करेंगे। देखिए, ये जो स्टेप होता है सिंपल interest और compound interest का, सिर्फ एक साल के लिए वो सेम होता है। मतलब अगर आप compoundinterest भी पूछेंगे कि चार परसेंट पर ईयर अगर interest हो और एक साल के बाद आपको रुपए लेने हैं तो compoundinterest क्या होगा, वो भी एक सौ चार ही होगा। मेन जो डिफरेंस इन दोनों के बीच में क्रिएट होता है वो होता है एक साल के बाद टाइम हो जाता है तब। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पर दो साल मैंने लिखा होता, फॉर एग्जांपल लिख ही लेते हैं यहाँ पर, अगर ये दो साल है, टू इयर्स, बाकी सब कुछ सेम है, hundred rupees four percent per year हमने डाला हुआ है। सो इसका interest क्या आएगा, hundred into four into two R into N divide by hundred. So क्या आएगा, आठ रुपये। सो टोटल अमाउंट क्या होगा, hundred plus eight, one hundred and eight. ये सिंपल interest हुआ दो साल के बाद। अगर मुझे इसमें compoundinterest फाइंड आउट करना है तो वो वन हंड्रेड एट नहीं होगा, वो अलग होगा। उसका एक फॉर्मूला होता है, वो मैं आपको बताऊंगा। पर उससे पहले जो मेन डिफरेंस है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर एक सौ चार दोनों में सेम होगा, पहले साल में सिंपल और compound interest, ये जो है डिफरेंट होगा और वो क्यों होगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। सो जैसे कि मैंने बताया, दो साल के बाद सिंपल interest होगा वन हंड्रेड एंड एट। अब सिंपल interest compoundinterest में क्या डिफरेंस आएगा वो हम बात करते हैं। देखिए यहाँ पर सिंपल interest पहले साल में एक सौ चार था, और compoundinterest भी 104 था। अब हमने क्या किया, हंड्रेड रुपये चार परसेंट interest रेट था और दो साल के लिए हमने फाइंड आउट किया, तो एक साल में 104। अब दो साल में हमें चार परसेंट एक और बार ऐड करना होगा सिंपल interest में। सो हंड्रेड का चार परसेंट क्या होगा, चार। सो इसको हम चार ऐड कर देंगे तो बन जाएगा वन हंड्रेड एंड एट। ये होता है सिंपल interest, मतलब 104 आपने पहले साल में कमाया और ये चार आपको दूसरे साल में interest मिला, मतलब पहले का टोटल, पहले साल का टोटल और दूसरे साल का interest हम ऐड कर देंगे तो बनेगा वन हंड्रेड एंड एट। ये हमारा टोटल सिंपल interest आएगा। अब कंपाउंडिंग में क्या होता है, कंपाउंडिंग में हम दूसरे साल का interest डायरेक्ट हंड्रेड पे नहीं फाइंड आउट कर सकते। मतलब देखिए ये चार परसेंट कैसे, चार कैसे आया, हंड्रेड रुपीज़ के चार परसेंट हुआ है, हंड्रेड रुपीज़ के चार परसेंट हुआ है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सिंपल interest है। अब कंपाउंडिंग में क्या होगा, हम ये चार परसेंट गिनेंगे पर हंड्रेड के नहीं, पहले साल में जितने आए एक सौ चार उनके एक सौ चार के चार परसेंट गिनेंगे। एक सौ चार के चार परसेंट क्या होगा, हंड्रेड परसेंट पे एक सौ चार, तो चार परसेंट पे कितना। तो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, आपने अगले वीडियो में आप देख, देख सकते हैं अगर आपको ये नहीं पता। इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन और इन दोनों का one zero four into four divide by hundred, तो ये कितना होगा, one hundred eight point sixteen. So ये टोटल हमारा दूसरे साल के बाद ये टोटल अमाउंट इतना मिलेगा, जबकि सिंपल interest में सिर्फ एक सौ आठ मिलेगा, यहाँ पर एक सौ आठ पॉइंट वन सिक्स। ये हमने सौ रुपये कम ली है इसलिए आपको इसमें ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं नज़र आ रहा है, क्रिएट होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। पर जब भी अमाउंट दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार होता जाएगा, स्टार्टिंग अमाउंट ये सौ, तब आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट होता हुआ नज़र आएगा। तो ये compoundinterest का फॉर्मूला क्या होगा, कैसे हम पता करेंगे। जैसे सिंपल interest का फॉर्मूला होता था वैसे ही compoundinterest का फॉर्मूला क्या होता है, तो उसका formula amount is equal to होता है P into one plus R divide by hundred raise to N. इसमें पी क्या, आर क्या और एन क्या, वही है जो हम सिंपल interest में पी, आर और एन था। मतलब P is equal to principal amount, इस केस में कितना हंड्रेड है, आर कितना है फोर परसेंट है और एन कितना है दो साल है, टू ईयर्स, ठीक है। तो अगर हम इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करें तो क्या ये one hundred eight point sixteen आएगा, देखते हैं। Hundred P, P is equal to hundred into one plus R four divide by hundred raise to two. So इसका क्या होगा, one plus four by hundred कितना होगा, वन पॉइंट जीरो फोर।
का स्क्वायर कितना होगा? अगर आप ये कैलकुलेट करें करेंगे तो आंसर आएगा 108.16। तो आप देख सकते हैं सेम आंसर आ रहा है। तो ये compound interest का फॉर्मूला होता है। और एक बात आप यहाँ पर खास ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हमें टोटल अमाउंट मिलेगा। सिंपल interest में क्या होता था, हमें सिर्फ यहाँ पर आई मिलता था और उसे हम प्रिंसिपल अमाउंट में ऐड करते थे, पर यहाँ पर हमें डायरेक्ट अमाउंट ही मिलेगा। ये जो होगा ये फाइनल अमाउंट होगा, इसमें से हम कुछ ऐड और सब्ट्रैक्ट नहीं करेंगे। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। और अब मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग सम दिखाने वाला हूँ जिसमें ये आर होगा, फोर परसेंट होगा, यहाँ पर पर एनम है, मतलब पर एनम मतलब क्या, पर ईयर, एनम को हम ईयर भी बोलते हैं। सो ये पर एनम और पर ईयर होगा। अब अगर फोर परसेंट पर सिक्स मंथ होगा और N is equal to one year two years होगा, तब हम इस फॉर्मूला में कैसे वैल्यू पुट करेंगे वो हम आगे देखिए। ये सम है, हमारे पास दो हज़ार रुपये है, ये हमारे पास दो हज़ार रुपये है और हम जाइए जहाँ पर ये दो हज़ार रुपये डाल रहे हैं वहाँ पर interest है फोर परसेंट पर सिक्स मंथ्स है, पर ईयर नहीं है, पर सिक्स मंथ है, और हमें इसे इन्वेस्ट करना है वन ईयर के लिए, ठीक है, एक साल के लिए हमें देना है। तो दो हज़ार रुपये एक साल के बाद हमें कितना मिलेगा वो हम देखते हैं। देखिए ये फॉर्मूला होता है P one plus R divide by hundred raise to N. अब जब ये फोर परसेंट पर सिक्स मंथ हो गया, मतलब एक साल में बारह महीने है, ये कितना हो सिक्स मंथ होगा, ठीक है, तो बारह डिवाइड बाई छः कितना बचा दो। तो इस फॉर्मूले में क्या चेंज आएगा, पी इंटू वन प्लस ये आर की जगह आर डिवाइड बाई टू हो जाएगा, डिवाइड बाई हंड्रेड, और यहाँ पर एन की जगह टू एन आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया क्यों ऐसा हुआ, क्योंकि यह फोर परसेंट पर सिक्स मंथ है, फोर परसेंट पर ईयर नहीं है, सिक्स मंथ हो गया। अगर यहाँ पर फोर परसेंट पर फोर मंथ हो जाता तो ट्वेल्व डिवाइड बाई फोर कितना होता, थ्री। ट्वेल्व क्यों ले रहे हैं, क्योंकि वन ईयर है। अगर यहाँ पर दो ईयर होता तो ट्वेंटी फोर लेते हम, सो वन ईयर है तो ट्वेल्व डिवाइड बाई फोर कितना होता, थ्री होता। तो यहाँ पर आर डिवाइड बाई थ्री लेते और यहाँ पर थ्री एन हो जाता, समझ में आ गया। तो इस तरह से हम फॉर्मूले में चेंज ला सकते हैं, ठीक है। अब हम इस फॉर्मूले से अगर कैलकुलेट करें तो प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, दो हज़ार इंटू वन प्लस आर कितना है, four, four divide by two divide by hundred, two N कितना है, वन, ठीक है। सो दो हज़ार one plus four by two two, two divide by hundred कितना होगा, पॉइंट जीरो टू होगा, रेस टू टू।
So two thousand into one point zero two उसका स्क्वायर कितना होगा ये? Two thousand eighty point one eight. So ये हमारा compoundinterest का आंसर आएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। ये बहुत ही सिंपल होता है। सिंपल interest की तरह compoundinterest भी होता है, पर उसमें एक ही चेंज होता है। सिंपल interest में हम दूसरे साल के लिए जो ये interest रेट लेते हैं वो डायरेक्ट जो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट जितना हमने बैंक में डाला है हंड्रेड रुपये हमने अगर स्टार्टिंग में डाले हैं तो एक साल, दो साल या तीन साल के लिए हम फोर परसेंट इसी पे गिनेंगे। compoundinterest में दूसरे साल के लिए हम जो फाइनल अमाउंट होगा एक साल के बाद उस पे interest लेंगे, हंड्रेड पे नहीं लेंगे, ठीक है। यही डिफरेंस है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। And thank you so much for watching this video.